Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं AIAPGET 2021 के जो क्वेश्चंस हैं। पिछली वीडियो में मैंने 20 क्वेश्चंस तक अपलोड कर दिए थे, अभी 21 से शुरू करने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सुश्रुत अनुसार स्थावर विष के किस अधिष्ठान के कारण हृत्पीड़न, मूर्छा, तालुदा लक्षण उत्पन्न होते हैं? बेसिकली उन्होंने पूछा है कि कौन सा जो अधिष्ठान है स्थावर विष का, उसके कारण ये वाले लक्षण हैं। ठीक है, तो आपको लक्षण पता होने चाहिए अकॉर्डिंग टू द अधिष्ठान ऑफ द स्थावर विष। तो क्या क्या है ऑप्शंस? फर्स्ट ऑप्शन इज धातु, सेकेंड ऑप्शन है पत्र, थर्ड ऑप्शन इज फल एंड फोर्थ ऑप्शन इज पुष्प। तो कौन सा अधिष्ठान है जिसके कारण हृत पीड़न, मूर्छा और तालुदा होता है? वो है धातु। ठीक है, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number first which is धातु। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुश्रुत संहिता के कल्प स्थान अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा द्रव्य दूषी विषारी अगद का घटक नहीं है? ठीक है, तो आपको दूषी विषारी जो अगद है उसके घटक पता होना चाहिए इस क्वेश्चन के लिए। तो क्या है यहाँ पे ऑप्शंस? फर्स्ट ऑप्शन इज एला, सेकेंड ऑप्शन इज जटामांसी, थर्ड ऑप्शन इज पिपली एंड फोर्थ ऑप्शन है जष्टिमधु। तो गाइज आप बताइए कि कौन सा है यहाँ पे जो घटक नहीं है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग अगर देख लेते हैं एला, तो क्या एला है इसका घटक? तो डेफिनेटली एला जो है वो घटक है दूषी विषारी अगद का। देन है जटामांसी, तो जटामांसी भी है। थर्ड ऑप्शन है पिपली, पिपली भी उसका घटक है, मतलब जष्टी मधु यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, वो घटक नहीं है, that is not an ingredient of दूषी विषारी अगद। नाउ यू कैन सी कि सुश्रुत संहिता के क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको आगे भी मिलेंगे। कई बच्चे हैं जो सिर्फ Charak Samhita के क्वेश्चंस को ही टारगेट करते हैं, वो सुश्रुत संहिता के क्वेश्चंस को पढ़ते ही नहीं, इतना ज़्यादा प्रैक्टिस ही नहीं करते। तो मैं आपको बता दूं गाइस कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इक्वल वेटेज रखते हैं और कई बार तो जो सुश्रुत संहिता के क्वेश्चंस हैं वो ज़्यादा होते हैं देन Charak Samhita, तो आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। आपको सुश्रुत संहिता के जो MCQs हैं उनको भी उतना ही इंपॉर्टेंस देनी है जितना कि आप बाकियों को दे रहे हैं, राइट। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Match list one with list two. हमने पहले भी ऐसे टाइप के क्वेश्चंस किए हैं पिछली वीडियो में। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है जहाँ पे मैंने वन टू ट्वेंटी तक के जो MCQs हैं अपलोड किए हैं, तो आप लोग चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूँगी। अब यहाँ पे जो लिस्ट वन है वहाँ पे आपको एंटीडोट दिए हुए हैं, जो लिस्ट टू है वहाँ पे आपको इंडिकेशंस दिए हुए हैं। तो हम देख लेते हैं एंटीडोट कौन कौन से हैं। नैलोक्सोन, इथेनॉल, एसिटाइल सिस्टीन या फिर पेनिसिलिन अमीन।
इंडिकेशन है पैरासीटामोल, कॉपर, इथिलीन ग्लाइकोल या फिर ओपियम। तो ये दोनों के दोनों को आपको मैच करना है। सबसे पहले है नेलोक्सोन। तो नेलोक्सोन का क्या है? नेलोक्सोन का जो इंडिकेशन है वो है ओपियम। किसका है वो एंटीडोट? ओपियम का एंटीडोट है। उसके बाद है इथेनॉल। जो इथेनॉल है that is an antidote of ethylene glycol, ठीक है। उसके बाद है एसिटाइल सिस्टीन। तो एसिटाइल सिस्टीन जो है that is an antidote of paracetamol का है, राइट, ये तो सभी को पता होगा। उसके बाद है पेनिसिल अमीन। जो पेनिसिल अमीन है that is an antidote of copper. तो यहाँ पे क्या हो गया, इस अकॉर्डिंग आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाता है। ए का फोर है, बी का थ्री है, सी का वन है और डी का क्या है टू। तो third option is the correct option here. Now let's move to next question. As per gazette notification 2016 shelf life of Haridrakhand is, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको बताना है कि हरिद्राखंड की जो शेल्फ लाइफ है वो कितनी है as per the gazette notification 2016। तो क्या है ऑप्शंस में? First option is one year, second option is two year, third option है three year and fourth option is five year. तो यहाँ पे गाइस जो राइट आंसर है वो है थ्री ईयर, ठीक है। कितनी है उसकी शेल्फ लाइफ हरिद्राखंड की? दैट इज़ थ्री इयर्स है। तो यहाँ पे third option is the correct option. Now next question is, Rasratna समुच्चय अनुसार धृति को निम्नलिखित किस तैल में संरक्षित किया जाता है? ठीक है, जो धृति है उसको हम लोगों ने स्टोर किस में करना है, किस में संरक्षित करना है, किस तैल के अंदर? तो फर्स्ट इज कुसुम का तेल, सेकेंड इज जैतून का तेल, थर्ड इज तिल का तेल और फोर्थ इज सूरजमुखी तेल। तो ये तो सिंपल सा ही क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें कुछ नहीं है, पहले भी आप लोगों ने पढ़ा होगा, जिसने नहीं पढ़ा है नो प्रॉब्लम, अब पढ़ लेंगे। सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करने से ही हमें क्वेश्चंस का पता चलता है, ज़्यादा से ज़्यादा MCQs को प्रैक्टिस करना है, मैंने पहले भी बताया है आपको। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है कुसुम का तेल। जो धृति है उसको हम लोग कौन से तेल में संरक्षित रखते हैं? उसको हम लोग रखते हैं कुसुम के तेल में संरक्षित। तो यहाँ पे first option is the correct option. Next question is, Ras Bhagwat के अनुसार मलल मूषा का प्रयोग किसके लिए आया है? ठीक, सिंपल क्वेश्चन है, मलल मूषा का प्रयोग किसके लिए है? फर्स्ट ऑप्शन इज धातु मृदुकरण, सेकंड ऑप्शन इज पर्पटी स्वेदन, थर्ड ऑप्शन इज पोटली पाचन एंड फोर्थ ऑप्शन है सत्व द्रावण। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second, पर्पटी स्वेदन के लिए आया है मलल मूषा का प्रयोग अकॉर्डिंग टू रस भागवत। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? Option number second is correct. Now let's move to next question.
रस तरंगनी अनुसार 12 वर्ष से अधिक आयु के बच्चे में रस संदूर की मात्रा है। तो आपको रस संदूर की जो मात्रा है वो पता होनी चाहिए। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन इज़ वन रत्ती, सेकंड ऑप्शन है वन बाय टू रत्ती, third option is one by four रत्ती एंड फोर्थ ऑप्शन is to रत्ती। तो देख सकते हैं बारह वर्ष का जो आयु का बच्चा है उसके ज़्यादा वाले का पूछ रहे हैं, ठीक है, ट्वेल्व ईयर से ज़्यादा जो बच्चा है उसमें आपको पता होनी चाहिए रस सिंदूर की मात्रा। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second. जो बारह वर्ष से अधिक बच्चा है उसमें आपको रस सिंदूर की कितनी मात्रा देनी है, वन बाय टू रत्ती जो है वो मात्रा देनी है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है उसके according option number second is correct answer. Let's move to next question. Ras Ratnakar के लेखक हैं। रस रत्नाकर के लेखक पूछ रहे हैं, कौन कौन से ऑप्शन हैं। First is Nityanath, second is Ramchandra, third is Somdev and fourth is Bhagwat. तो कौन है रस रत्नाकर का लेखक? बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा, इट्स ओके, नहीं पता है तो अब पता चल जाएगा। जिनको क्वेश्चंस नहीं भी आ रहे हैं घबराना नहीं है, आपको सिर्फ ये सोचना है कि अगर हमें पहले नहीं आते थे नो प्रॉब्लम, अब हमें आ जाएंगे, ठीक है। अब आप लोग पढ़ लीजिए कंसंट्रेटली, तो अब आपको पता चल जाएगा, अगली बार आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, है ना। तो हमें पता करना है कि रस रत्नाकर के लेखक कौन है, वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is Nityanath. First option is the correct option. Nityanath जो हैं वो रस रत्नाकर के लेखक हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बृहद रसराज सुंदर के अनुसार वंग विकार का उपचार है, ठीक है। वंग विकार अगर किसी को हो जाता है तो उसका आपको उपचार कैसे करना है वो पूछ रहे हैं। फर्स्ट ऑप्शन इज मधु मिश्रित गोदुग्ध, सेकंड ऑप्शन है मेष रिंगी चूरन और शर्करा, थर्ड ऑप्शन इज मुनि व्रीहि और सीता एंड फोर्थ ऑप्शन है स्वर्ण भस्म और हृत की चूरन। तो वंग विकार का जो उपचार है वो कैसे होता है ये मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number second. मेषश्रृंगी और शर्करा के साथ आप वंग विकार का उपचार कर सकते हो अकॉर्डिंग टू बृहद रसराज सुंदर। तो क्या है यहाँ पे correct option, that is option number second is correct. Now the next question is Ras Ratna Samuchchaya के अनुसार रस भस्म के निर्माण के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि अगर आपको रस भस्म बनानी है तो आपको कौन से यंत्र का प्रयोग करना है। कोई ट्विस्ट तो है नहीं क्वेश्चन में। कौन कौन से यंत्र हैं? ऑप्शंस आर, फर्स्ट इज डमरू यंत्र, सेकंड ऑप्शन इज पुट यंत्र, थर्ड ऑप्शन है स्थली यंत्र एंड फोर्थ ऑप्शन है वालुका यंत्र। तो this question is quite easy और बहुत सारे बच्चों ने पहले भी इसको पढ़ा होगा, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं बता रही हूँ। आपको कमेंट सेक्शन में कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, रस भस्म के निर्माण के लिए कौन सा यंत्र यूज़ किया जाता है, इन सब ऑप्शंस में से You have to mention in the comment section जो भी आपके अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, राइट। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर्वोत्तम गुणवत्ता का स्वर्ण वंग बनाने के लिए पारद और वंग की मात्रा का सही अनुपात है। आपको सर्वोत्तम गुणवत्ता का जब बनाना है स्वर्ण वंग, तो पारद और वंग का कितने रेशियो में आपको उनको लेना है, ये है क्वेश्चन। तो first is one is to one, second is one is to two, third is one is to four and fourth is two is to one. इसका मतलब ये है कि जैसे पारद वन वंग वन पार्ट, ठीक है, या फिर पारद वन पार्ट और वंग टू पार्ट्स लेना है, या पारद वन पार्ट और वंग फोर पार्ट्स लेना है, ऐसे ही करके फोर्थ ऑप्शन है। तो ये बेसिकली इसका मतलब है रेशियो टाइप्स का। तो क्या है यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन? यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है। सर्वोत्तम गुणवत्ता का अगर आपको बनाना है स्वर्ण वंग, तो आपको पारद और वंग दोनों का ही वन इज टू वन के मात्रा में उनको लेना होगा। तो वन इज टू वन जो है that is the correct option which is option number first. Now the next question is, रसरत्न समुच्चय अनुसार गंधक द्रुति निर्माण के लिए उपयुक्त कपड़े की लंबाई क्या होनी चाहिए? गंधक द्रुति आपको बनानी है तो उसके लिए जो कपड़ा यूज़ करना है उसकी कितना प्रमाण होना चाहिए, उसका लंबाई कितनी होनी चाहिए, तो that is the question. First is अरत्नी प्रमाण, सेकंड इज चतुरस प्रमाण, थर्ड इज राजहस्त प्रमाण एंड फोर्थ इज वितहस्ती प्रमाण। तो आप लोग देख सकते हैं कि अगर आपको रस शास्त्र से भी क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो इतने ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, ठीक है। रस शास्त्र के MCQs के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखी है, अगर आपने देख ली है वेरी गुड। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है you can check the link in the description box, मैं वहाँ पे उसका लिंक दे दूँगी। रस शास्त्र के जो MCQs हैं उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, बहुत ही कॉमन MCQs हैं, इस टाइप के ही हैं जो कि आते हैं या फिर आए हुए हैं। अगर आप चाहते हैं कि उस वीडियो के अलावा मैं और भी वीडियो बनाऊं रस शास्त्र के MCQs के ऊपर अलग से, तो आप लोग मुझे comment section में बता दीजिएगा, मैं रस शास्त्र के ऊपर और MCQs के ऊपर वीडियो आपके लिए अपलोड कर दूंगी। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो मैं आपको बता देती हूँ, that is अरत्नी प्रमाण। गंधक ध्रुति निर्माण के लिए कपड़े की लंबाई कितनी चाहिए होती है? अरत्नी प्रमाण चाहिए होती है। First option is the correct option. Now next question is, Acharya Charak द्वारा निम्नलिखित में से क्या प्रत्यक्ष अनुपलब्धि सूची में शामिल नहीं है? ठीक है, जो शामिल नहीं है वो बताना है। फर्स्ट ऑप्शन इज अति सौक्ष्म्यात्, सेकंड ऑप्शन इज अति विप्रकर्षात्, थर्ड ऑप्शन इज मनो अनवस्थानात् एंड फोर्थ ऑप्शन है स्वभावात्। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number four, जो स्वभावात है वो प्रत्यक्ष अनुपलब्धि की सूची में शामिल नहीं है अकॉर्डिंग टू आचार्य चरक। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, तो यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स आपको बता के रखी हुई हैं, लास्ट में आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है और कौन सी स्टेटमेंट गलत है। तो Charak Samhita के अकॉर्डिंग बता रहे हैं। फर्स्ट में श्लोक दिया हुआ है, श्लेष्मलो बलवंतो वसुमंतो विद्यावंत ओजस्विन शांता आयुष्मंताश्च भवन्ति। सेकंड में भी श्लोक है, वातस्तु रूक्ष लघु चल बहु शीघ्र शीत परुष विशदा। तो सबसे पहले तो आपको फर्स्ट श्लोक में तो कफ के बारे में बता के रखा हुआ है, ठीक है, श्लेष्मलो, और सेकंड में वातस्तु। तो यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस में है both statement are false, second option है कि both statement one and two are true, third option is one is false but two is true, और लास्ट है कि statement one is true but statement two is false. तो बेसिकली इन्होंने जो प्रॉपर्टीज़ दी हुई हैं कफ की और वात की दी हुई है सेकंड में, जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ही करेक्ट स्टेटमेंट है, आप देख सकते हो कफ के बारे में दी हुई है। जो सेकंड स्टेटमेंट है that is also the correct statement. तो इसके अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट कि both statement one and two are true according to Charak Samhita, right. तो कौन सा हो गया option number second is correct option. Next question is, अगर एक मोटा रोगी अपनी नैदानिक इतिहास में मृजा व्यायाम वर्जनम निदान सेवन के रूओं में और संहते मूत्रम किंचित किंचित प्रसिद्धति लक्षण आता है। दो लक्षण आपको दे के रखे हुए हैं, मृजा व्यायाम वर्जनम और क्या है संहते मूत्रम किंचित किंचित प्रसिद्धति। तो ये दो लक्षण हैं। तो आचार्य चरक के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? फर्स्ट है कि रोगी अलाल में से पीड़ित है और ये साध्य है। सेकेंड है कि रोगी वसा में से पीड़ित है और इसे असाध्य माना जाए। थर्ड इज कि रोगी अस्थि में से पीड़ित है और इसको असाध्य माना जाता है। और फोर्थ है कि रोगी सांद्र प्रसाद में से पीड़ित है और इसे साध्य माना जाता है। नाउ यू कैन सी कि ये जो आपको लाइन दे के रखी है श्लोक की, ये कौन से प्रमेय की है? संहते मूत्रम किंचित किंचित प्रसीदति जो है ये किसका लक्षण है? दिस इज अ लक्षण ऑफ सांद्र प्रसाद में। तो कौन सा है यहाँ पे correct option? That is the option number fourth. वो तो आपको सांद्र प्रसाद में से ही पता चल गया। अब वो अपने नैदानिक इतिहास में मृजा व्यायाम वर्जनम वाला व्यक्ति है, तो फिर वो कैसा है? ऐसे निदान सेवन है तो उसको साध्य माना जाएगा। तो क्या है यहाँ पे fourth option is the correct option, which is रोगी सांद्र प्रसाद में से पीड़ित है और इसे साध्य माना जाता है। Fourth option is correct option. Next question is, Dalhan के अनुसार स्वर व स्रोतस का अर्थ होता है। तो अकॉर्डिंग टू आचार्य डलहन उन्होंने स्वर व स्रोतस के लिए क्या बोला है? फर्स्ट इज इंद्रिय व धमनी, सेकंड इज जीवा मूल नाड़ी, थर्ड है शब्दवाही धमनी और फोर्थ है वाग्वाहिनी सिरा।
तो क्या है डलहन के अनुसार स्वर व स्रोतस का अर्थ है शब्दवाही धमनी, ठीक है। यहाँ पे जो कि थर्ड ऑप्शन है शब्दवाही धमनी, that is the correct option. Now the next question is, Charak ने अश्मावृत यथा शब्द का प्रयोग डैश के वर्णन के लिए किया है। ये वर्ड जो है ये किसके लिए आया है, किसके वर्णन के लिए आया है? फर्स्ट ऑप्शन इज कफज बस्ती रोग, सेकंड ऑप्शन है कफज हृदय रोग, थर्ड ऑप्शन है कफज शिरो रोग एंड फोर्थ ऑप्शन है कफज वृक्क रोग। तो जो अश्मावृत यथा है ये जो वर्ड आया है आचार्य चरक ने यूज़ किया है कफज हृदय रोग के लिए, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड है। तो कौन सी ऑप्शन करेक्ट हो गई? Option number second which is कफज हृदय रोग। Now let's move to next question. Madhav Nidaan अनुसार पाद जंघ उरो कर मूव मोटिनी किस निम्नलिखित अवस्था का लक्षण है? बहुत ही सिंपल और इजी क्वेश्चन है ये तो। फर्स्ट इज कलाय खंज, सेकंड इज खल्ली, थर्ड इज कौष्टुक शीर्ष एंड फोर्थ इज विश्वाची। बहुत से बच्चों को तो ऑप्शंस पढ़ने की ज़रूरत पड़ी ही नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो कौन सा है, दैट इज़ खल्ली, which is option number second. तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज संधि विश्लेषो गात्र सदन दोषाच्यवन क्रिया सन्निरोध ये डैश के लक्षण हैं। Again a very simple question, आपको सीधी सीधी लाइन दे के रखी हुई है, आपको बताना है ये लक्षण किसके हैं। फर्स्ट ऑप्शन इज ओज क्षय, सेकंड ऑप्शन है ओजो मैं, थर्ड ऑप्शन इज ओजो विसरंस एंड फोर्थ ऑप्शन है ओजो व्यापत। तो बताओ ये किसका है। साथ साथ में आपको भी मार्क करने हैं अपने आंसर्स, ठीक है। आपको भी एनालाइज करना है कि आपको कितने क्वेश्चंस आते थे इन सभी क्वेश्चंस में से। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ओजो विसरंस। किसका ये लक्षण है? ये ओजो विसरंस का लक्षण है। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अब ये जो क्वेश्चन है ये असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है। हमने पहले भी पिछली वीडियो में भी ऐसे क्वेश्चंस पढ़े हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस अब आने लग गए हैं एग्जाम में, तो इनको भी प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आपको असर्शन दिया हुआ है, फिर रीज़न दिया हुआ है और फिर आपको बताना है कि क्या दोनों करेक्ट हैं, क्या रीज़न जो है वो असर्शन की एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन है कि नहीं है। तो ये हम लोग देख लेंगे। सबसे पहले असर्शन पढ़ते हैं। While interpreting the lab investigations for COVID-19, CT value of RT-PCR more than 35 is interpreted as negative or mild. ठीक है, रीजन क्या है? In context of RT-PCR, lower the CT value of a specific gene, the more severe the disease and vice versa. Choose the most appropriate statement from options given below. क्या है ऑप्शंस में? First option is A is correct but R is not correct. Second option है कि ए करेक्ट नहीं है लेकिन आर करेक्ट है। Third option is both are correct and R is correct explanation of A.
Fourth option is both A and R are correct and R is incorrect explanation of A. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो कौन सा है? That is the option number third. Both A और आर जो है स्टेटमेंट्स वो करेक्ट हैं और साथ में जो आर है that is correct explanation of A की करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका third option is the correct option. Now the next question is
Match list one with list two. ठीक है, ऐसा क्वेश्चन पहले भी पढ़ा है, पता है कैसे करना है। लिस्ट वन में दोष उलवंता है और लिस्ट टू में है उसके विशेष लक्षण। तो क्या है फर्स्ट में कफ पितात, वात कफात्मक, वात पितात और श्लेष्मिक। लिस्ट टू में क्या है शिरोग्राही, तीर्यग्राही, जंघाभ्याम और प्रसाद। तो यहाँ पे जो सबसे पहले कफ पितात है उसका जो विशेष लक्षण है वो है तीर्यग्राही। देन जो वात कफात्मक है उसका विशेष लक्षण पृष्ठात। देन जो थर्ड है विच इज़ वात पितात उसका जो है विशेष लक्षण दैट इज़ शिरोग्राही एंड श्लेष्मिक का कौन सा बच गया जंघाभ्याम। तो कौन सा ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग करेक्ट है? That is option number first which is A का टू है, फोर बी का फोर है, सी का वन है और डी का है थ्री। कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? That is option number first. Now the next question is Madhav निदान अनुसार दिवा स्वप्न आसन एवं स्नान विवृत्तो ध्वनि निरीक्षणों निम्नलिखित किस व्याधि के निदान हैं? तो क्या है ऑप्शंस में? फर्स्ट इज अवाहुक, सेकंड इज हनुस्तंभ, थर्ड इज मन्यास्तंभ एंड फोर्थ इज विश्वाची। तो किसके निदान दे के रखे हैं आपको क्वेश्चन में? दीज आर द निधानास ऑफ मन्यास्तंभ। ठीक है, यहाँ पे मन्यास्तंभ option number third is correct option. Now the next question is A 29-year-old woman has a HB of 7.8 gram per deciliter with reticulocyte count of 0.8%. Peripheral smear showed microcytic hypochromic anemia. HbA2 and HbF levels were 2.4% and 1.3% respectively. S iron means serum iron and TIBC were 15 mgm per deciliter and 420 mgm per deciliter respectively. The likely diagnosis is, आपको बताना है कि ये डायग्नोसिस किस चीज़ का बना। First is beta thalassemia minor, second है anaemia of chronic inflammation, third is iron deficiency anaemia and fourth is sideroblastic anaemia. तो किसका बन रहा है ये? ये डायग्नोस बन रहा है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया का, which is option number third. तो कौन सा है correct option? That is the option number third. Now the next question is छर्दी अतिसार, टेटनी एंड चॉपस्टिक साइन किस विषाक्तता का लक्षण है? ठीक है, ऑप्शंस क्या है? Hydrocyanic acid poisoning, second option is nitric acid poisoning, third है oxalic acid poisoning and fourth is nitric acid poisoning. Second और फोर्थ ऑप्शन तो सेम ही दे के रखे हुए हैं, तो आपको बताना है कि फर्स्ट और थर्ड ऑप्शंस हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is oxalic acid poisoning के ये लक्षण हैं, छर्दी, अतिसार, टेटनी एंड चॉपस्टिक साइन जो है ये ऑक्सैलिक एसिड पॉइजनिंग के लक्षण हैं। Now you can see हमने जितने भी क्वेश्चंस किए हैं कुछ इतना भी टफ नहीं आ रहा है कि आप क्रैक नहीं कर सकते हो। ऑफ कोर्स ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत हर एक पर्सन को होती है, वो जितना ज़्यादा कोई पर्सन कर लेता है उतना ही ज़्यादा उसका रैंक इम्प्रूव होता है। तो इसमें घबराने की कोई भी बात नहीं है। बहुत ही उन्होंने क्वेश्चंस का टाइप ज़रूर चेंज किया है, लेकिन क्वेश्चन घुमा फिरा के वैसे ही हैं, बस पूछने का तरीका थोड़ा अलग कर दिया है, लेकिन क्वेश्चन अभी भी वही है, ठीक है ना। तो आपको टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है। Do practice more and more MCQ, साथ में आप पढ़िए भी और ज़्यादा से ज़्यादा फोकस आपको करना है एमसीक्यू प्रैक्टिसिंग के ऊपर, that will help you a lot, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आचार्य चरक के अनुसार विकारी नाम च स्वप्ना नाम दर्शनम ये निम्नलिखित में से किसका लक्षण है? फर्स्ट ऑप्शन इज करणम, सेकंड ऑप्शन है कार्यफलम, थर्ड ऑप्शन कार्य योनि, या फिर फोर्थ ऑप्शन है कार्य। तो ये जो है दैट इज लक्षण ऑफ कार्य, कार्य का लक्षण है विकारी नाम च स्वप्ना नाम दर्शनम। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आपकी करेक्ट है।
तो इस वीडियो में हम लोगों ने कर लिए 21 से लेकर 45 जो MCQs हैं उनको कंप्लीट। नेक्स्ट जो MCQs हैं that I will upload next video में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर सच वीडियोस। और आप मेरे को comment section में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, सो that मुझे पता चल सके कि आपको ये वीडियोस कैसी लग रही हैं। Thank you so much guys.